नमस्कार, Prabhasakshi के शंख ध्वनि कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है।
कई बार कड़ी मेहनत के बाद भी मन मुताबिक सफलता नहीं मिलती, जिसके कारण हमें कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि ज़रूरी नहीं कि इसमें आपकी मेहनत का दोष हो, बल्कि ऐसा भी हो सकता है कि इसके पीछे आपके घर के वास्तु का दोष जिम्मेदार हो, क्योंकि वास्तु दोष होने पर कार्यों में बाधा, पारिवारिक सदस्यों में मतभेद, धन हानि, नकारात्मक ऊर्जा और धन संबंधी समस्याएं बनी रहती हैं। ऐसे में कुछ इस तरह की समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए वास्तु शास्त्र में ऐसे उपायों के बारे में बताया गया है जिनको करने से धन लाभ और जीवन में तरक्की होती है। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कुछ ऐसे वास्तु उपायों के बारे में जिनको करने से आपके घर में अपार सुख समृद्धि आ जाएगी। सबसे पहले घर में किचन, बाथरूम और पूजा स्थान एक दूसरे के पास-पास नहीं बनवाएं। माना जाता है कि इससे घर में दुर्भाग्य की छाया पड़ती है। घर में कोई हिस्सा अगर अधूरा हो तो उस अधूरे निर्माण को जितना जल्दी हो सके पूरा करवा लेना चाहिए, क्योंकि अधूरे निर्माण से धन हानि होती है। कभी भी किचन में दवाइयाँ नहीं रखनी चाहिए, इससे घर में अधिक समय तक बीमारियां रहती हैं। घर में टूटा हुआ शीशा नहीं रखना चाहिए और टूटे हुए दर्पण में चेहरा कभी भी नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से आप अपने दुर्भाग्य को निमंत्रण देते हैं। किचन में कभी भी खाली डब्बे नहीं रखने चाहिए। खाली डिब्बों में कुछ ना कुछ अन्न के दाने जरूर होने चाहिए। इससे घर में माँ अन्नपूर्णा का आशीर्वाद बना रहता है। वास्तु के मुताबिक व्यापारियों को दुकान बढ़ाकर घर लौटते समय हमेशा कुछ ना कुछ लेकर जाना चाहिए। अगर आप कुछ नहीं ले जा सकते हैं तो कोई फूल या फिर पेड़ का पत्ता ही लेते आएं, जिससे आपके घर की बरकत बढ़ती रहे। अगर आपके घर में किसी दीवार में दरार है तो इसे फौरन ठीक करवा लेना चाहिए, वरना इससे भी आपको वास्तु दोष लग सकता है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में दूध वाले, कांटे वाले और विषैले पेड़ पौधे नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि इससे धन और स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है। अगर आपके घर में रोज किसी ना किसी छोटी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा होता है तो आपको शनिवार या फिर सोमवार के दिन घर में गेहूं का आटा पिसवाना चाहिए। पिसवाने से पहले गेहूं में 100 ग्राम काले चने डाल दें, फिर इस आटे को इस्तेमाल में लेकर आएं। इस आटे को खाने से धीरे-धीरे लड़ाई झगड़ा और कलेश खत्म होने लगेंगे। सुबह दुकान खोलते समय और शाम को सूर्यास्त के समय या फिर लाइट जलाने के फौरन बाद किसी को पैसे नहीं देने चाहिए। ऐसा करने से लक्ष्मी की हानि होती है। हम आशा करते हैं कि आप इन वास्तु उपायों को अपनाएंगे और आपके जीवन में सुख समृद्धि इनके बाद आने लगेगी।
आज के लिए इतना ही। अगले शंख ध्वनि के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।